Welcome back friends. दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग ऋग्वेद के बारे में एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट पॉइंट जो एग्जाम में आ सकते हैं उसे देखेंगे। इन पॉइंट से पहले भी कई बार एग्जाम्स आ चुके हैं, सिविल सर्विस में पूछे जा चुके हैं। तो ये हमारा वन लाइन नोट्स है, है ना, एक एक लाइन के नोट्स, जो कि समझो जितने लाइन उतने क्वेश्चन आपके बन रहे हैं। आपको पढ़ने में और समझने में आसानी होगा, इसलिए मैंने ऐसा लिखा है। उम्मीद करता हूँ आप इस वीडियो को पूरा देखेंगे ताकि इंपॉर्टेंट पॉइंट जो हैं वो आपके मिस ना हो जाए। तो शुरू करते हैं। जैसा कि आपको पता है दोस्तों, वेद कितने होते हैं? तो दोस्तों वेद चार हैं। उन चारों वेदों में सबसे पुराना वेद है वो है ऋग्वेद। दोस्तों हर वेद के अपने अपने ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद और उपवेद हैं, ठीक है। ये चारों अपने अलग अलग हैं। हर वेद के, ऋग्वेद के अलग हैं, सामवेद के ब्राह्मण, आरण्यक, उपनिषद अलग हैं, ठीक है। इस तरीके से हर वेद के अलग अलग हैं। तो जैसा हमने देखा दोस्तों ऋग्वेद के बारे में हम पढ़ रहे हैं, तो ये चारों वेदों में सबसे प्राचीन है, ठीक है। ऋग ऋग्वेद का अर्थ बताया जाता है ऋक और वेद, इन दो शब्दों से मिलकर बना है। ऋक का मतलब होता है मंत्र या ऋचा, और वेद का मतलब होता है विद यानी कि ज्ञान। इसका शाब्दिक अर्थ है ज्ञान के सूक्त, ठीक है। सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट हमारा ये है कि ऋग्वेद की जो संहिता है उसमें टोटल दस मंडल हैं, दस सौ अट्ठाईस सूक्त और दस हज़ार पाँच सौ अस्सी ऋचाएँ हैं। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इससे सवाल पूछा जा सकता है और पूछा भी गया है पहले के कई एग्जाम में, ठीक है, कि ऋग्वेद में कुल कुल मंडलों की संख्या कितनी है, दस, बारह, पंद्रह, बीस, ऐसे करके पूछते हैं। राइट आंसर होगा दस मंडल, ठीक है। इस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं दोस्तों। इसके जो चार आ, हमारे अपने अपने ब्राह्मण अरण्यक हैं, उनमें से दोस्तों ब्राह्मण में ऐतरेय ब्राह्मण और कौशिकी ब्राह्मण है, वो किसके हैं, ऋग्वेद के हैं। आपसे प्रश्न पूछा जाता है ऋग्वेद के ब्राह्मणों में ऐतरेय ब्राह्मण जो है, सॉरी ऐतरेय ब्राह्मण जो है वो किस वेद में है, ऋग्वेद में है, सामवेद में, या फिर किसके ब्राह्मण है, या फिर आयुर्वेद जो है वो किस वेद का उपवेद है, ऋग्वेद का है, सामवेद का है, यजुर्वेद का है, किसका है, इस तरह का सवाल आता है दोस्तों। तो उपवेद है ये किस, कौन सा, आयुर्वेद किसका है, ऋग्वेद का। अगला देखते हैं पॉइंट। ऋग्वेद की टोटल तीन शाखाएं हैं। साकल शाखा जिसमें एक एक हज़ार सत्रह मंत्र हैं, वास्कल शाखा जिसमें फिफ्टी सेवन मंत्र हैं, और बालखिल्य शाखा जिसमें कि ग्यारह मंत्र हैं। ऋग्वेद के ब्राह्मण के जो ग्रंथ हैं दोस्तों, जैसा कि मैंने बताया था, ऐतरेय ब्राह्मण एक है और दूसरा कौन सा है, कौशिकी ब्राह्मण। ऐतरेय ब्राह्मण में है क्या दोस्तों, तो ऐतरेय ब्राह्मण में पांच पंचजनों में देव, मनुष्य, गंधर्व, अप्सरा और पितरों की गणना की गई है। तो आपसे प्रश्न पूछा जा सकता है इसके बारे में भी। सर्वप्रथम राजा की उत्पत्ति का सिद्धांत जो है वो भी ऐतरेय ब्राह्मण में मिलता है, तथा चारों वर्ण के कर्मों की जानकारी, जो चारों वर्ण हैं इसके कर्म की जानकारी भी हमें ऐतरेय ब्राह्मण से मिलती है, जो कि ऋग्वेद का ही एक ब्राह्मण है, ठीक है। तो ये हमने देखा दोस्तों। आइए देखते हैं इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट एक एक करके। जो इंपॉर्टेंट पॉइंट है उसमें देखते हैं। पहला जैसे कि ऋग्वेद काल में वर्ण कर्म के आधार पर आधार था, ठीक है। जैसा कर्म था वैसे उसके वर्ण था। आज के टाइम में दोस्तों वर्ण किस पे आधारित हो गया है, आपके जितने भी कर्म है वो वर्ण पर आधारित हो गया है। पहले वर्ण जो था वो कर्म के आधार पर था। दूसरी तरफ दोस्तों शूद्र शब्द की सूचना जो है वो भी हमें दसवें मंडल में मिलती है। ऋग्वेद में फसलों के रूप में जौ और धान्य का उल्लेख मिला है, ये भी इंपॉर्टेंट है। ऋग्वेद में मगध के लिए किकट शब्द का यूज किया गया है, ठीक है। किकट पूछा जाता है दोस्तों, किकट शब्द का मगध के लिए किकट शब्द का यूज जो है उपयोग वो किस वेद में किया गया है? ऋग्वेद में, सामवेद में, इस तरह के सवाल पूछे जाते हैं। तो किकट शब्द मगध के लिए यूज किया गया है। इस वेद में दो भाइयों का उल्लेख है, शांतनु और देवापि। इसके बारे में आपको पता होगा, शांतनु राजा थे और देवापि उनके पुरोहित थे। ऋग्वेद में हिमालय को और उसकी चोटी को मुजवंत बोला गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन इससे भी अराइज होते हैं, ठीक है। शतपथ ब्राह्मण में त्रिकुट को का भी उल्लेख किया गया है, जो कि क्या है, त्रिकोट से कहा गया है। इस वेद में सिंधु नदी को हिरण्य कहा गया है, ये भी इंपॉर्टेंट है। पूछा पूछा जाता है कि सिंधु नदी को हिरण्य कहा गया है किस वेद में, ठीक है। यानी कि सिंधु नदी को ऋग्वेद में कौन क्या कहा गया, हिरण्य या फिर अदर्स चार नाम दे दिए जाएंगे, आपको उसमें से बताना होगा। दोस्तों ये वन लाइन क्वेश्चन है सारे के सारे, क्योंकि इस नदी के द्वारा धन की प्राप्ति होती थी, इसलिए इसका नाम रखा गया हिरण्य, ठीक है। ऋग्वेद में जो उपवेद है वो कौन सा है, आयुर्वेद है, हमने पहले ही आपको बताया है। और आयुर्वेद के जो रचनाकार हैं वो कौन है, धन्वंतरी हैं। आपसे पूछा जा पूछा जाता है सवाल आयुर्वेद के रचनाकार के नाम, ठीक है, तो वो है धन्वंतरी। अगला पॉइंट देखते हैं हमारे पास है, ऋग्वेद में ऋजाश्व और भृज्यु की कथाओं से क्या पता चलता है कि पिता और पुत्र, पिता का पुत्र पर संपूर्ण अधिकार होता था, ऐसा हमें पता किससे चलता है, भृज्यु जैसी कथाओं से, जो कि ऋग्वेद में ऑलरेडी उल्लेख किया गया है। फिर जंगल की देवी अरण्य का नाम आता है, ठीक है, किसमें, ऋक संहिता से प्राप्त होती है। ऋक संहिता किसमें है, ये भी ऋग्वेद के अंदर है। ऋग्वेद में और क्या है दोस्तों, तो उसमें कुछ ऐसी स्त्रियां होती थी जो पूरी जिंदगी अविवाहित होती थी, मतलब वो विवाह नहीं करती थी। ऐसी स्त्रियों को कहा जाता था अमाजू। क्या कहा जाता था, अमाजू, ठीक है। ऋग्वेद में अनेक बार पंचजन का उल्लेख किया गया है, ठीक है। इन पंचजन से क्या होता, चार वर्ण थे, जैसे कि निषाद समुदाय, नाविक वर्ग भी उसी के अंदर आते थे। ऋग्वेद में इंद्र को पंचजन बताया गया है। गृहस्थ शब्द के लिए ऋग्वेद में गृहपति का उल्लेख है, ठीक है। ये भी पूछा जाता है, प्रश्न पहले ही पूछा जा चुका है कि गृहस्थ शब्द का ऋग्वेद में किस शब्द का उल्लेख किया गया है, गृहपति, गृह स्वामी, गृह, इस तरीके से ऑप्शन दिए जाते हैं। अगला पॉइंट, ऋग्वेद के नासदीय सूक्त में निर्गुण ब्रह्म का वर्णन किया गया है, यह भी इंपॉर्टेंट है। तो दोस्तों ये सारे के सारे जो पॉइंट्स है काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो पहले भी यूपीएससी के एग्जाम में आ चुके हैं, bpsc के एग्जाम में आ चुके हैं, अदर स्टेट लेवल के एग्जाम्स में आ चुके हैं। तो ये सारे के सारे जितने पॉइंट है दोस्तों समझ लो उतने आपके प्रश्न बन रहे हैं। अगला पॉइंट है ऋग्वेद के सूक्तों के पुरुष रचयिताओं में जो नाम था वो था गृत्समद, विश्वामित्र, वामदेव, ठीक है, और कौन थे? अत्रि और भारद्वाज। और कौन थे? एक वह हैं वशिष्ठ जी, वशिष्ठ मुनि। तो ये सारे जो हैं वो पुरुष रचयिता हैं, ठीक है। स्त्री रचयिताओं में जो है वो लोपमुद्रा, घोषा, सची, कांक्षावृत्ति और पौलोमी, ठीक है। इसमें गंगा को दोस्तों एक बार यूज किया गया है, किसमें? ऋग्वेद में गंगा को एक बार यूज किया गया है, एक बार इसका नाम आया है, और जमुना का नाम तीन बार आया है, ठीक है। दोस्तों इसे आप बिल्कुल भी हल्के में ना लें, क्योंकि ये प्रश्न पूछा जाता है कि ऋग्वेद में जमुना को का प्रयोग कितनी बार किया गया है, तो तीन बार में, ठीक है। ऋग्वेद में अप्रोक्स लगभग 25 नदियों का उल्लेख किया गया है, जिसमें सबसे इंपॉर्टेंट नदी जो थी वो कौन सी थी? सिंधु नदी, क्योंकि इसका सबसे ज़्यादा वर्णन किया गया है। तो पूछा तो पूछा जाता है दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट नदी कौन थी? सिंधु नदी थी, इसका उल्लेख किया गया ऋग्वेद में। और सबसे पवित्र नदी के रूप में सरस्वती को, ठीक है, माना गया है। सरस्वती का उल्लेख कई बार हुआ है। ऋग्वेद में कुछ अनार्य लोग भी थे जो आर्य नहीं थे, जो आर्य नहीं थे वो क्या थे? अनार्य कहलाते थे, जैसे कि किकातास, ठीक है, किकातास, पिसाकास, सीमिया, ये सब जो नाम आते हैं ये सब कौन थे? सब अनार्य थे। ऋग्वेद में वाय शब्द का प्रयोग किया गया जुलाहों के लिए, और ततर शब्द का यूज किया गया है करघा के अर्थ में, ठीक है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट है दोस्तों, सारे के सारे प्रश्न कई प्रश्न से बनते हैं। अगला है ऋग्वेद में राजा का पद वंशानुगत होता था, यह भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है, कि किस वेद में राजा में ऐसा लिखा गया है कि राजा का पद होगा वो वो वंशानुगत होगा। ऋग्वेद में, सामवेद में, अथर्ववेद में, यजुर्वेद में इस तरीके से सवाल पूछे जाते हैं। ऋग्वेद में तैंतीस देवी देवताओं का उल्लेख किया गया, यह भी इंपॉर्टेंट है। अस्तो माँ सदगमया, ये प्रश्न पहले भी आ चुका है, ठीक है दोस्तों। अस्तो माँ सदगमया जो वाक्य है वो कहाँ से लिया गया है? ऋग्वेद से लिया गया है। सूर्य से संबंधित देवी सावित्री को संबोधित करने के लिए गायत्री मंत्र जो हम यूज करते हैं दोस्तों, ओम भूर्भुवः स्वः, ये भी ऋग्वेद से लिया गया। तो इससे भी सवाल आए हैं पहले भी और आगे भी आ सकते हैं, तो आपको ध्यान रखना है। ऋग्वेद के एक मंडल में एक ही देवता की स्तुति का श्लोक है, वो है सोम देवता, ठीक है। ऋग्वेद के नौवें मंडल में सोम रस की प्रशंसा की गई है, ठीक है, किसमें की गई है? नौवें मंडल में, ठीक है। इसी वेद में गाय के लिए अहन्या शब्द का यूज किया गया है, ठीक है ना, अहन्या शब्द का, गाय के लिए अहन्या। आर्यों के पांच कबीले थे, इसके कारण इसको पंचजन कहा कहा जाता था। ये थे कौन कौन थे ये पांचों कबीले? एक थे पुरु, ठीक है, पुरु, यदु, अनु, तुर्वसु और द्रहयु। ये सारे कौन थे? ये सारे कबीले थे पांच अलग अलग, ठीक है।
ऋग्वेद में कृषि का उल्लेख कितनी बार हुआ है? चौबीस बार हुआ है। इस वेद में सूर्या, उषा तथा अदिति जैसी देवियों का वर्णन किया गया है। इसी वेद में बहुदेववाद, ठीक है, बहुत सारे देवताओं का, फिर एकेश्वरवाद और एकात्मवाद, इन सब का उल्लेख किया गया था। काफ़ी सारे का सारे जो है वो काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। अगला देख लेते हैं हमारे पास क्या है, वो है ऋग्वेद के मंडल। इन मंडलों का विकास जो किया गया है, जैसे कि बताया गया तो इसमें टोटल कितने मंडल है, दस मंडल है, मैंने आपको शुरू में बताया था। सबसे पहले जो दो से सात मंडलों का संग्रह किया गया सबसे पहले, उसके बाद आठवां मंडल उसमें जोड़ा गया, फिर दो से आठ मंडलों के बीच में से सोम और सूक्त को अलग करके नौवें मंडल में डाला गया था, ठीक है। दो से आठ के बीच के निकाल करके इनमें से नौवां जो मंडल था सोम मंडल या पौ मंडल भी कहते थे, क्योंकि ये सभी सूक्त जो थे वो किससे थे, सोम से संबंधित है। और सोम कहाँ था, वो सातवें मंडल में था, ठीक ना। सबसे बाद में यानी कि लास्ट में आए थे पहले और दसवें, क्योंकि हम यहाँ देख रहे हैं दो से सात, ठीक है। तो नौ तक तो हो गया, दसवां मंडल और पहला मंडल जो था उसमें अलग से जोड़ा गया है, पहले ये नहीं था, ठीक है ना। सबसे नया जो है वो दसवां मंडल है जो अंत में जोड़ा गया है। तो अगर कहा जाए शॉर्टकट में तो ऋग्वेद में दो से सात मंडल नहीं थे जो सबसे प्राचीन है, ठीक है। पहला मंडल और दसवां मंडल बाद में जोड़ा गया, जिसमें दसवां मंडल जो था वो सबसे नया था, ठीक है ना। दोस्तों आपका वीडियो कैसा लगा मैं लाइक करके जरूर बताएंगे, जहाँ तक हो सके सब शेयर करें अपने फ्रेंड सर्किल में। इसे आप सब्सक्राइब कर लें अगर आप नए हैं हमारे चैनल को तो, ताकि इसी तरह के और भी नए वीडियो के लिए आपके पास नोटिफिकेशन जाता रहे। हमारे साथ कंटिन्यू होने के आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you.